नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है SJVN लिमिटेड। इस स्टॉक 139 की प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 1.87% का डाउन मूव दिया था। मार्केट कैप है इसकी 54,432 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 81.80% है। बुक वैल्यू 35.80 है। डिविडेंड यील्ड 0.83% एंड फेस वैल्यू 10 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँ, आप देख सकते हैं। शॉर्ट में देखें तो एनर्जी के सेक्टर का ये स्टॉक है and Himachal government and government of India का ज्वाइंट वेंचर है। जो इसको कंट्रोल करता है वो government of India, central government ही इसको कंट्रोल करती है। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो इस स्टॉक ने 50 डीएमए को प्राइस की लाइन ने डेथ क्रॉस दिया है। होपफुली जल्दी ही ग्रीन क्रॉस मिलेगा। तो स्टॉक 50 डीएमए के नीचे एंड 200 डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है अभी के लिए। पी रेशो यहाँ पे मीडियम से थोड़ी सी ऊपर है, थोड़ी क्या काफ़ी ऊपर है फाइव इयर्स के टाइम स्पेन पे। वन मंथ पे देखें तो मीडियम से छोटू सी नीचे है, तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। अगर आप पी कंसीडर कर रहे हैं तो पी के साथ पेग भी कंसीडर करें, पीईजी जिसको ग्रोथ एडजस्टेड पीई रेशो कहते हैं, उससे हमें पता चलता है स्टॉक कितना सस्ता महंगा या सही प्राइस पे मिल रहा है। सेल्स एंड मार्जिन की बात करें, ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन हमारा 97.79 पे है। Sales quarter on quarter increase हुई थी, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया था इस बार इसका। तो अभी के लिए जो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है वो तो इंक्रीज, वो तो छोटू सा डिक्रीज सॉरी इंक्रीज ही हुआ है। 97.51 था, अभी 97.79 है, तो ये भी इंक्रीज हुआ है। ऑपरेशनल प्रॉफिट मार्जिन भी इंक्रीज हुआ है, 46.91% था, 74.26% है। नेट प्रॉफिट मार्जिन माइनस में था 6.14%, अभी 41.03% है। तो काफ़ी अच्छा जंप इसमें सब चीज़ों में देखा गया है। अभी के लिए चलते हैं हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए आज हमें डाउन मूव देखने को मिला है एंड डाउन मूव मिला है हमें 1.87% का। एंड स्टॉक अपने स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को तो पहले ही ब्रीच कर चुका था, उसके बाद इसने कोशिश भी करी थी, फिर ब्रीच किया। कल भी इसने डाउन मूव ही दिया था, हमें यहाँ पे 1.27% का डाउन मूव मिला था। आज भी हमें यहाँ पे डाउन मूव ही देखने को मिला है। सो बेसिकली जो भी यहाँ पे हमें मूव मिले थे एंड एवरीथिंग, उसका हमें यहाँ पे सारा खामियाजा भुगतना पड़ा है एंड काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लॉस हुआ है। तो अभी के लिए बेसिकली देखें तो स्टॉक जो है चैनल के बाहर ट्रेड कर रहा है एंड ये जो इसकी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था 138.67 इसको ब्रीच कर चुका है। अब एक बात यहाँ पे ज़रूर ध्यान में देने वाली है कि हमने हमेशा बात करी है कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का ना हमेशा एक रेंज होती है। तो ये देखिए ये भी इसका सपोर्ट बनता है एक, तो अगर उस चीज़ को ध्यान में देख के चलें तो, तो ये अपने सपोर्ट से ऊपर ही ट्रेड कर रहा है एंड यहाँ से इसने रिवर्सल ज़रूर लिया है। तो हमेशा एक रेंज होती है, तो मैं ये नहीं बोलूँगी कि ये बिल्कुल सपोर्ट से नीचे है, तो थोड़ा सा ऊपर नीचे जब होता है तो हमें एडजस्ट भी करना पड़ता है। तो अभी के लिए अगर हम एडजस्ट करके चले तो ये सपोर्ट के ऊपर है, तो मैं इसको सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों लेके चलूँगी। अभी के लिए हम क्योंकि बिल्कुल श्योर नहीं है तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस यहाँ पे दोनों लेके चलेंगे। तो अभी के लिए ये थोड़ी सी दुविधाजनक स्थिति में तो ऑफकोर्स ये आ चुका है। आर एस आई की बात करें 45.56 के ऊपर ट्रेड करिए डेली आर एस आई। एक बार वीकली चार्ट पे हम चलते हैं एंड चीज़ें थोड़ा सा एनालाइज कर लेते हैं।
ओके, तो वीकली चार्ट पे देखिए स्टॉक जो है ना यहाँ पे हमें कुछ भी थोड़ा सेलर्स बायर्स दोनों के हाथ में दिखाई दे रहा है, बट ये जो कैंडल है ये सिर्फ दो दिन की कैंडल है, तो अभी three days, three trading days इस वीक के पड़े हुए हैं, तो अभी कुछ हम शॉर्टी के साथ बोल नहीं सकते कि ये किस दिशा में जा रहा है, बट ये थोड़ा सा जो आ, हमें पता चलता है उसके तरीके से अगर देखें तो अभी के लिए कुछ इसकी स्थिति खास नहीं है, तो थोड़ा सा संभल के ज़रूर चलें। आरएसआई की बात करें 54.95 पे है, आरएसआई भी थोड़ा सा नीचे गई है एंड जब आरएसआई फोर्टीज़ की रेंज से सिक्सटीज़ की रेंज में जाएगी तो इसको हिकअप यहाँ पे ज़रूर मिलेगा, ठीक है। तो अभी के लिए ये 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज से भी डेली चार्ट पे नीचे ट्रेड कर रहा है। तो अभी के लिए एक चीज़ यहाँ पे ध्यान में देने वाली है कि यहाँ पे हमें डेथ क्रॉस मिला था एंड डेथ क्रॉस के बाद हालांकि इसने बहुत ज़्यादा नेगेटिव मूव नहीं दिया है, बट ये ये क्रॉल ज़रूर कर रहा है एंड ये गोल्डन क्रॉस के भी बहुत पास है। अगर यहाँ से हमें थोड़ा सा कल मूव मिल जाता है तो यहाँ पे गोल्डन क्रॉस होता हुआ दिखाई दे सकता है हमें, एंड गोल्डन क्रॉस जब हमें मिलता है तो देखिए कितने परसेंट के मूव मिलते हैं, थोड़ा सा अंदाज़ा लगा के चलते हैं। तो यहाँ पे हमें गोल्डन क्रॉस मिला है तो यहाँ से यहाँ के मूव देखें तो सेवनटीन ट्वेंटी परसेंट के आसपास के हमें मूव यहाँ पे मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं, seventeen point five four percent के। अब यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे हमें गोल्डन क्रॉस मिला था, यहाँ पे बेसिकली यहाँ से थोड़ा सा यहाँ पे हमें गोल्डन क्रॉस मिला था यहाँ पे, तो यहाँ भी एटीन परसेंट के हमें मूव देखने को मिले हैं। तो ये चीज़ का ज़रूर ध्यान में रख के चले कि सेवनटीन एटीन परसेंट के आसपास के मूव मिलते हैं जब इसका गोल्डन क्रॉस मिलता है, तो उस चीज़ का मेरे को लगता है हम इंतज़ार कर सकते हैं एंट्री पॉइंट के लिए। अभी के लिए देखें हम ट्रेडिंग व्यू की एंट्री तो वहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस सेल की है, मुझे लगता है सेल की तो नहीं बनती। यहाँ ये सपोर्ट इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो काफ़ी दूर है अभी, ये भी इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनता है वैसे तो आ, ये वाला आ, मैं नंबर बता देती हूँ, वो है 134 का। उसके बाद जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनता है one hundred thirty two point one hundred thirty two का ही लेके चलते हैं, तो ये दोनों स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनते हैं। 132.45 का है वैसे तो, तो ये दोनों स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हैं, बट ये सपोर्ट जो है ना काफ़ी नीचे हैं। तो अभी के लिए फ्रेश एंट्री मुझे लगता है शॉर्टर रन के लिए अभी नो है। अगर लॉन्गर रन के लिए लेनी है, जो कि मैं लॉन्गर रन की बात करूँ, या तो मिनिमम सिक्स मंथ्स या तो फिर वन ईयर के लिए, तो मुझे लगता है काफ़ी अच्छे वहाँ से मूव हमें देखने को मिल सकते हैं। और वो क्यों? क्योंकि आपने देखा होगा इस स्टॉक को अगर आप न्यू इन्वेस्टर नहीं है, पहले से अगर आपने टेक्निकल एनालिसिस करी है, सॉरी फंडामेंटल एनालिसिस करी है, तो आपको पता होगा कि ये स्टॉक ना बहुत अच्छे मूव देता है और काम बहुत अच्छा कर रहा है, एनर्जी के सेक्टर में है, बहुत अच्छा काम कर रहा है। तो एक बार चलते हैं इसके बीएसई पे, एक न्यूज़ है हमारे पास, तो 20% का इस, ये यहाँ पे प्राइस बैंड है। आज इसकी अर्निंग कॉल ट्रांसक्रिप्ट आई है, तो अर्निंग कॉल ट्रांसक्रिप्ट में एक चीज़ मैंने यहाँ पे देखी है जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हमने बात करी थी कि यहाँ पे कंपनी स्टेक अपना सेल करने वाली है, जो इसकी सब्सिडरी है SJVN ग्रीन जो है, तो उसकी सब्सिडरी का कितना परसेंट हमें ये नहीं पता था कि कितना परसेंट स्टेक ये सेल करने वाली है। तो यहाँ पे आ चुका है, I am so sorry, तो यहाँ पे आ चुका है कि ये we are diluting our stake in our green energy SGL by 20%। तो अभी अप्रूवल नहीं आया है बट 20% के आसपास ये अपना स्टेक जो है वो यहाँ पे डाइल्यूट करने वाले हैं। तो अभी हमें ये न्यूज़ डेफिनेटली मिलती है। बाकी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं इनके जो, अ, प्लान्स हैं कि क्या-क्या करने वाले हैं आगे, क्या-क्या इनके प्लान्स हैं फ्यूचर के, कितने एनर्जी की इनकी कैपेसिटी जो है वो ये इंक्रीज़ करने का सोच रहे हैं आगे। एंड यहाँ पे इन्होंने बोला है नेपाल के प्लांट के बारे में कुछ बात हुई है, तो यहाँ पे क्वार्टर थ्री ऑफ 2026 फाइनेंशियल ईयर के बारे में यहाँ पे बात की गई है। तो ये आप डिटेल में पढ़ सकते हैं क्योंकि मैं अभी यहाँ पे बनाने लगूंगी वीडियो तो बहुत लॉन्ग हो जाएगी। बट येस, अगर कोई चाहता है कि मैं वीडियो बनाऊँ तो कम से कम 10 कमेंट्स आएंगे कि अगर वीडियो बनानी है तो मैं डेफिनेटली डिटेल में वीडियो बना दूंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी और बहुत टाइम लगता है ऑनेस्टली। तो ये न्यूज़ ज़रूर यहाँ पे है। एंड, uh, अभी के लिए फ्रेश एंट्री की हमने बात कर ली कि शॉर्टर रन के लिए तो नहीं, लॉन्गर रन के लिए यहाँ पे ज़रूर बनाई जा सकती है। बस ये है कि जैसे ही यहाँ पे गोल्डन क्रॉस अगर हमें मिलता है, अगर कल हमें मूव मिलता है और गोल्डन क्रॉस मिलता है तो यहाँ पे वो ज़रूर, अ, एंट्री ज़रूर बनाई जा सकती है। ऐसे बहुत शॉर्टर रन में नहीं, बट यहाँ पे कितना, अ, फोर्थ जुलाई से लेके, अ, कितने तक, अ, 15 जुलाई तक, तो मतलब वन, वन, टू वीक्स के अंदर अंदर तो इसने दिया था। तो मतलब 2 ट्रेडिंग वीक्स के लिए एंट्री, 3 ट्रेडिंग वीक्स के लिए मेनली एंट्री यहाँ पे बनाई जा सकती है, ट्वेंटी, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन डेज के लिए, अ, रफली। अब यहाँ पे वॉल्यूम की अगर हम बात करें, क्योंकि हमें यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फोर्टीन्थ को हमें पॉजिटिव मूव मिला, अ, 3.65% का। उसके बाद कैंडल इसलिए रेड है क्योंकि, अ, ये, अ, गैप अप ओपनिंग भी इसकी रही थी एंड, अ, यहाँ पे जो ओपनिंग है उसके नीचे इसने क्लोजिंग दी थी, तो ये ज़रूर यहाँ पे देखने को मिला है। उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग मिली है एंड 0.58% का मूव मिला था। उसके बाद हमें नेगेटिव मूव मिला कल मंडे को 1.27% का। उसके बाद फिर से हमें नेगेटिव मूव मिला आज 1.87% का। वॉल्यूम की इसमें बात करें तो fifty eight, zero point five eight percent का जो मिला था हमें फ्राइडे को, उसमें वॉल्यूम आया था 10.91 मिलियन का, 11 मिलियन का एनएसई पे। अ, कल वॉल्यूम आया था 11.47 मिलियन का एंड आज वॉल्यूम आया है 8.50 मिलियन का। इससे एक चीज़ तो ज़रूर, हालांकि यहाँ पे सेलर्स हावी हैं, बट एक चीज़ ज़रूर यहाँ पे पता चलती है कि यहाँ पे, अ, सेलर्स काफ़ी हावी हैं, अ, यहाँ पे बायर्स का इतना ज़्यादा, अ, सपोर्ट नहीं देखा गया है। बट यहाँ पे आज की बात करें, डिलीवरी परसेंटेज जो गया है, जितना भी अकोमुलेट किया गया है, 60.23% डिलीवरी परसेंटेज गया है। बहुत स्ट्रॉन्ग डिलीवरी परसेंटेज होता है 60%। तो ये ज़रूर है, कल मुझे लगता है कि यहाँ पे रिवर्सल हमें देखने को मिलने की उम्मीद ज़रूर है। अब यहाँ पे एक और एस्पेक्ट आता है, वो है यूएस की मार्केट, क्योंकि ये स्टॉक ना मैंने बहुत बार देखा ये, अ, मार्केट के अगेंस्ट कभी भी नहीं जाता है, बहुत रेयर होता है कि कभी चला गया, बट मार्केट के अगेंस्ट नहीं जाता है। तो अब यूएस की मार्केट सारी की सारी रेड में है, सारी की सारी डाउन है।
तो अगर वो इंडियन मार्केट में रेप्लिकेट होती है तो तो कल इसको मूव नहीं मिलता, हो सकता है डाउन में ज़रूर मिल जाए। एंड बाकी स्टॉक्स की भी बात करें तो मुझे लगता नहीं स्ट्रॉन्ग मूव मिलता है। कुछ स्टॉक्स हैं जो बहुत स्ट्रांगली मार्केट के अगेंस्ट भी चले जाते हैं, जब मार्केट करेक्ट हो रही थी तब भी ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट के मूव मिले हैं। वो एक डिफरेंट एस्पेक्ट है, बिल्कुल ही डिफरेंट, कई बार न्यूज़ ड्रिवन चीज़ें होती हैं, रिजल्ट आ जाता है, वो एक बिल्कुल ही डिफरेंट चीज़ है। बट येस, ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो होता है मार्केट को रिस्पेक्ट करके चलते हैं। तो अभी के लिए मैं बस इतना चाहूँगी कि ज़्यादा नहीं कुछ तो ये चैनल के अंदर आ जाए, बस इतना चाहूँगी। बाकी let's see कि क्या होता है कल मार्केट में। तो शॉर्टर रन की एंट्री या तो मार्केट में हमें बहुत अच्छा यहाँ पे वॉल्यूम जंप अगर मिल जाता है तो मार्केट में एंट्री बनाई जा सकती है, या मार्केट यूएस मार्केट को ना रेप्लिकेट करे तो यहाँ पे थोड़ा सा वो चीज़ हम देखने को देख सकते हैं एंट्री पॉइंट से। एंड दूसरा आरएसआई जो है, जो इसको सपोर्ट बेसिकली मिलता है वो मिलता है इसको लगभग यहाँ इसके आसपास सपोर्ट तो है, थोड़ा सा नीचे जाके मिलता है, बेसिकली 43.85 के आसपास मिलता है एंड ये 45.56 पे है, तो हो सकता है कि थोड़ा सा ये फ्लक्चुएट करे। बट जिस तरीके की डिलीवरी परसेंटेज गया उस तरीके से तो मुझे लगता है कि कल मूव की संभावना है। रिवर्सल मिलके I just hope कि इसके ऊपर ट्रेड कर जाए, 140 के ऊपर ट्रेड ये सस्टेन कर जाए, तो फिर इसको थोड़ी सी आसानी रहेगी चीज़ों के लिए। तो ये मेरी एनालिसिस है एंड टारगेट मैं कोई नहीं लेके चली हूँ। एक बार थोड़ा सा, क्योंकि बहुत डगमगाई हुई सिचुएशन में थोड़ा सा ये मार्केट के साथ चले, सर्व करे उसके साथ, क्योंकि मार्केट में रिकवरी जब से आई है तब से तो ये दो दिनों से गिरे ही जा रहा है। तो अभी रिकवरी का बस ग्लिम्स मिला है, let's see कि ये सस्टेन करता है नहीं करता है क्या है, तो उस चीज़ का ज़रूर ध्यान में रखें। एंड रेस्ट ये सिर्फ मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।